हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा हिंदी का चैप्टर फोर करेंगे जिसका नाम है शब्द संपदा। इसके मैं आज आपको क्वेश्चन आंसर दूंगा, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। तो देखो इसमें फर्स्ट क्या है, शब्दार्थ। इसमें पहला क्या है आपको, आदिम मतलब क्या था, आदि काल में, ठीक है। सेकंड क्या है, निर्जीव मतलब होता है प्राणहीन, ठीक है, जिसके अंदर प्राण ना हो, जान ना हो। फिर क्या है थर्ड, जीवंत, इसका आपका अर्थ क्या है, जीवित, ठीक है, लाइव, अलाइव बोल सकते हो आप। फिर देखो आपको फोर्थ में क्या है, संयोजन मतलब कि मिलाना, पूर्णत्व मतलब कि पूर्णता, कंप्लीट आप बोल सकते हो सकते हो, ठीक है। अब आगे क्या है देखो, सिक्स में आपको क्या दिया गया है, निष्क्रिय मतलब कि कृतिहीन, इनएक्टिव आप बोल सकते हो, ठीक है। फिर क्या है सेवेंथ में मिलनसार मतलब मिलजुल कर रहने वाला वाले, व्यथित मतलब दुखी, उच्च उच्चरित मतलब कहा हुआ, एकाग्रता मतलब मन का स्थिर होना, ठीक है, सार्थक मतलब मतलब जिसका कोई अर्थ ना हो, मीनिंगलेस आप बोल सकते हो, ठीक है। अब देखो प्रश्न नंबर आपको टू में क्या है, अगला प्रश्न जो है विरुद्धार्थी शब्द। इसमें फर्स्ट क्या है, निरर्थक, इसका आपका अपोजिट क्या है, सार्थक, ठीक है। फिर आगे क्या है सेकंड में आपको सजीव, इसका आपका अपोजिट क्या होगा, निर्जीव। सजीव मतलब जिसमें जी, जीवन हो, जान हो, निर्जीव मतलब जिसमें जान ना हो। थर्ड में आपको क्या है, वियोग मतलब इसका अपोजिट है संयोग, ठीक है, संयोग मतलब आप बोल सकते हो एक्सीडेंटली, ठीक है। फोर्थ में क्या है, सक्रिय, इसका आपका अपोजिट है निष्क्रिय, ठीक है। अब आगे क्या है, अवगुण, इसका अपोजिट है गुण, अनिच्छा, इसका अपोजिट है इच्छा, दुर्जन, इसका अपोजिट है सज्जन, शत्रुता, इसका है मित्रता। फिर क्या है प्रतंत्र, इसका आपका अपोजिट है स्वतंत्र, ठीक है। स्वतंत्र मतलब आज़ाद, प्रतंत्र मतलब आप बोलते हो कि जिस जो किसी चीज का गुलाम हो, किसी चीज़ में फंसा हो, ठीक है। टेंथ में क्या है सुंदर, इसका अपोजिट क्या है असुंदर, ठीक है। सबका अपोजिट आपको यहाँ पर लिखना था। अब प्रश्न नंबर थ्री में क्या है आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। फर्स्ट क्या है, शब्दों का यह संसार बड़ा विचित्र है, आपको ये विचित्र याद रखना है, यही आपका एग्जाम में आएगा, जो अंडरलाइन है वही आपको याद रखना है, ये हमारा ब्लैंक रहेगा, इसको आपको फिल करना रहेगा। सेकंड क्या है, कुछ शब्द किसी भी भाषा से मित्रता कर लेते हैं, यहाँ पे आपका मित्रता आंसर है। फिर क्या अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है, तो ये आपका क्या है यहाँ पर अर्थपूर्ण, ठीक है। फोर्थ क्या, प्रत्येक व्यक्ति के पास स्वयं की शब्द संपदा होती है, तो यहाँ पर आपका उत्तर है संपदा, ये आपको याद रखना है। क्लियर। अब चलते हैं प्रश्न नंबर फोर में क्या है आपको, कथन के सामने सही और गलत का चिन्ह लगाओ। तो इसमें सही और गलत का चिन्ह लगाना है। तो पहला क्या है, मनुष्य ही शब्दों को जीवित बनाता है, तो ये सही है, ठीक है। इंसान ही तो जब कोई शब्द बोलता है तो उसमें जान आती है, ओके। किसी भी सफलता के लिए नब्बे प्रतिशत बुद्धि और दस प्रतिशत परिश्रम की ज़रूरत होती है। गलत, ये बिल्कुल गलत है। किसी भी सफलता के लिए हमें आप बोल सकते हो दस प्रतिशत बुद्धि और नब्बे प्रतिशत परिश्रम, मतलब कि मेहनत की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर? थर्ड में क्या, कुछ शब्द बहुत सज्जन, सात्विक, सभ्य और सुसंस्कृत होते हैं, तो ये आपका सही है, ठीक है, हमने चैप्टर में देखा था। अब फोर्थ में क्या, तमिल भाषा के शब्द किसी भी भाषा से घुल मिल जाते हैं, ये गलत है। तमिल भाषा के सब शब्द बहुत मुश्किल से किसी भी भाषा के साथ मिलते हैं, ठीक है, या तो ना के बराबर नहीं मिलते हैं। फिफ्थ में क्या है, दिए गए पर्यायों में से सही उत्तर चुनकर लिखो, हमें सही आंसर चूज करना है। तो पहला क्या है, दुनिया की सभी ज्ञान शाखाओं का विकास हुआ अंग्रेजी के कारण, भाषा के कारण या शब्दों के कारण। आपको उत्तर क्या है, भाषा के कारण, ठीक है, दुनिया के सभी ज्ञान शाखाओं का विकास हुआ भाषा के कारण। सेकंड क्या है, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो औरों से मित्रता नहीं कर पाते, शत्रुता नहीं कर पाते या घुल मिल नहीं कर, कर पाते। तो आपको उत्तर क्या है, उत्तर क्या है, मित्रता नहीं कर पाते, ठीक है, फर्स्ट वाला आपका है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो औरों से मित्रता नहीं कर पाते। अब देखो थर्ड में आपको क्या है, यहाँ पर शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें अभ्यास करना चाहिए, हमें लिखना चाहिए, हमें सोचना चाहिए, हमें सोचना चाहिए। मतलब कि शब्दों के उच्चारण के पूर्व हमें सोचना चाहिए, मतलब कि शब्दों को बोलने से पहले, अपने मुंह से निकालने से पहले हमें सोचना चाहिए। फोर्थ क्या, तुम स, तुम भी शब्द संपदा के मालिक हो जाओगे, विद्वान हो जाओगे या विदेशी हो जाओगे। तो आपको उत्तर क्या है, मालिक हो जाओगे, तुम तुम भी शब्द संपदा के मालिक हो जाओगे। ओके, अब आगे देखो क्या है आपको, प्रश्न नंबर फाइव में आपको क्या दिया गया फिफ्थ में, निम्नलिखित शब्दों के उत्तर दो वाक्य में लिखो, ठीक है, एक दो वाक्य में लिखो। तो पहला क्या है, शब्दों के बारे में लेखक के विचार बताओ। तो आपका उत्तर यहाँ पर क्या है, शब्दों का संसार बड़ा, लेखक के विचार है, ओके, शब्दों का संसार बड़ा विचित्र होता है, शब्दों में बड़ी ताकत होती है, शब्द मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, ठीक है, मनुष्यों को एक दूसरे से जोड़ते हैं, मनुष्य को हंसाते हैं, व्यथित भी करते हैं। मतलब कि शब्द जो रहते हैं वो, ये जो शब्द का संसार है बहुत विचित्र है, ये हम शब्द में बड़ी ताकत होती है, मनुष्य को ज्ञान से जोड़ते हैं, मनुष्य को एक दूसरे से जोड़ते हैं, हंसाते भी है और परेशान भी करते हैं, व्यथित भी करते हैं, ठीक है। अब देखो सेकंड क्या आपको यहाँ पर भाषा समृद्धि के कारण कारण बताओ। तो उत्तर क्या है, कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और और उन्हीं में उन्हीं में से एक बन जाते हैं। इस प्रकार अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है, मतलब कि हमारी भाषा में और भी शब्द जुड़ जाते हैं। क्लियर? अब चलो थर्ड में चलते हैं। थर्ड में आपको क्या है, वाचन संस्कृति बढ़ाने से होने वाले लाभ लिखो। मतलब कि अगर हम रीडिंग ये सब ज़्यादा करेंगे, पढ़ेंगे ज़्यादा, तो उससे हमें हमारे का क्या लाभ होगा, हमारा क्या फ़ायदा होगा। उत्तर क्या है, कम से कम शब्द शब्दों में अर्थपूर्ण बोलना और लिखना एक कला है। यह कला विविध पुस्तकों के वाचन से प्राप्त होती है। वाचन संस्कृति बढ़ाने से शब्द संपदा बढ़ेगी। मतलब कि कम से कम शब्दों में बोलना, और अर्थपूर्ण मतलब कि मीनिंगफुल बोलना, ये एक कला होती है। और ये कैसे कला बढ़ेगी? जब हम अलग अलग बुक्स पढ़ेंगे। और वाचन संस्कृति मतलब बुक ज़्यादा पढ़ने से हमारी जो शब्द संपदा है मतलब कि हमारे पास जो शब्दों का खजाना है, जो भाषा का खजाना है, वो और ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। अब देखो प्रश्न नंबर सिक्स में आपको क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन चार वाक्यों में लिखो, ठीक है। पहला क्या है, भाषा का क्या अर्थ है, इसके कारण क्या, इसके कारण क्या हुआ है। तो उत्तर क्या है, भाषा का अर्थ है सार्थक शब्दों को व्यवस्थित क्रमबद्ध संयोजन, मतलब कि भाषा का अर्थ है कि व्यवस्थित शब्द जो रहते हैं उन्हें अरेंज करके लगाना। दुनिया की सभी ज्ञान भाषाओं का विकास भाषा के कारण हुआ है। मतलब कि दुनिया में जितनी भी ज्ञान भाषा है, साइंस जो है, इसका विकास किसकी वजह से हुआ है? भाषा के कारण, लैंग्वेज के वो कारण हुआ है। भाषा के कारण ही मानव संस्कृति का विकास संभव हो सक हो सका है। क्या बोले, भाषा जो लैंग्वेज रहती है, इसी के कारण ही मानव जो इंसान है उनका विकास, उनका डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है। इससे ही हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे से बातें करते हैं, आइडिया शेयर करते हैं, दुख सुख हंसी खुशी सब कुछ हम इसी से शेयर करते हैं। तो भाषा भाषा से ही इंसान जो मानव है इनका विकास हुआ है, ठीक है। सेकंड क्या है, भाषा समृद्ध कैसे होती है? तो उत्तर क्या है, एक भाषा में दूसरी भाषा के शब्दों से आने से भाषा समृद्ध होती है। कुछ भाषाओं के शब्द किसी भी अन्य भाषा से मित्रता कर लेते हैं और उन्हीं में से एक बन जाते हैं। इस प्रकार अनेक भाषाओं के शब्दों के आने से हमारी भाषा समृद्ध होती है, मतलब कि हमारी भाषा का खजाना और बढ़ जाता है, समृद्ध हो जाती है, ठीक है, धनवान हो जाती है जब दूसरे भाषा के शब्द आकर हमारे भाषा से जुड़ जाते हैं। क्लियर। अब चलते प्रश्न नंबर सेवेंथ में क्या है, नीचे दिए गए वाक्य पढ़ो और उपयुक्त शब्द उचित स्थान पर लिखो। तो देखो पहले क्या है, लक्ष्मी यहाँ से दस दूरी पर है, तो हम क्या फिल करेंगे, लक्ष्मी मील यहाँ से दस मील दूरी पर है, मतलब कि मील क्या है, अब उसके फैक्ट्री यहाँ से दस मील दूरी पर है, ठीक है, आप किलोमीटर बोल सकते हो, दूरी पर है। फिर क्या है, डैश छोड़ दूंगा पर डैश नहीं छोड़ूंगा, तो यहाँ पर आप क्या फिल करोगे, प्राण छोड़ दूंगा पर प्रण नहीं छोड़ूंगा, ठीक है। अब थर्ड क्या है, डैश को देखकर रुचिका डैश पड़ी, तो क्या है, हंस को देखकर रुचिका हंस पड़ी, ठीक है। फिर क्या, शब्द डैश में डैश शब्द मिलता है, तो क्या है, शब्द कोश में कोश शब्द मिलता है। क्लियर। अब देखो फिफ्थ में आपको क्या है, डैश रात डैश दुखियों की सेवा करना सभी का कर्तव्य है, तो आपका क्या उत्तर रहेगा, दिन रात दीन दुखियों की सेवा करना सभी का कर्तव्य है। सिक्स्थ में क्या है आपको, नदी के डैश का डैश जल समेटा नहीं जाता, तो आपको उत्तर क्या है, नदी के कूल का कुल जल समेटा नहीं जाता। सेवन में क्या है, डैश दिवाली में जलाकर देहरा पर रख डैश, तो क्या है, दिया दिवा, दिवाली में जलाकर देहरे पर रख दिया, ठीक है।
एट्थ में क्या, बालक डैश से पानी है, तो उत्तर क्या है, बालक पिता से पानी पीता है, ठीक है। अब देखो प्रश्न नंबर एट्थ में क्या आपको निम्नलिखित शब्दों के वचन बदल कर लिखो। यहाँ पर वचन बदलना है, ठीक है, मतलब कि एक वचन और बहुवचन, ओके। तो पहला क्या है देखो यात्रा, इसका क्या आ जाएगा वचन बदल कर यात्राएं। संस्कृति, इसका क्या आ जाएगा संस्कृतियाँ। फिर भाषा, इसका क्या आ जाएगा भाषाएं। संसार, इसका क्या रहेगा, इसका वचन बदलेगा संसार ही रहेगा, संसार का संसार है ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। कुछ कुछ ऐसे शब्द रहते हैं जिनका वचन बदल कर भी वैसे के वैसे ही रहते हैं, क्लियर। फिर क्या देखो फिफ्थ में नमूने, इसका वचन बदलेगा तो नमूना हो जाएगा। ध्वनि, इसका वचन बदलेगा तो ध्वनिया हो जाएगा। तरंग का तरंगे, कला का क्या हो जाएगा कलाएं, दरार का दरारें, ठीक है। तो देखो यहाँ पर हमारे चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगले वीडियो में आपको दूंगा बसंत गीत। तो तब तक के लिए आप ये जो वीडियो मैंने कराया है इसको अच्छे से पढ़ लो, लर्न कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.